ग्रहों के सेनापति कहे जाने वाला मंगल ग्रह एक जुलाई को सिंह राशि में प्रवेश कर रहा है। इस गोचर का कई राशियों पर असर होने वाला है। कुछ के लिए ये फायदेमंद साबित होगा तो कुछ के लिए नुकसानदायक। चलिए आपको इन राशियों के बारे में बताते हैं जिनके लिए गोचर नुकसानदायक साबित होने वाला है। मिथुन राशि की बात करें तो इस राशि के जातकों के लिए मंगल का गोचर बेहद अशुभ साबित होगा। हालांकि गोचर के दौरान इस राशि वालों को अपनी वाणी पर संयम बनाए रखना होगा। वहीं कर्क राशि के जातकों को सेहत में गिरावट आ सकती है। कामों को जल्दबाजी में करने की कोशिश ना करें, साथ ही पत्नी से भी बेवजह विवाद हो सकता है। वहीं वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए मंगल ग्रह अशुभ फल लेकर आ रहा है। इस दौरान आपको अपने स्वास्थ्य का खास ख्याल रखना होगा। लापरवाही करना आपके लिए दिक्कतदायक हो सकता है। भाई बहन और दोस्त से मनमुटाव की स्थिति भी बन सकती है। नौकरी में भी बदलाव का योग चल रहा है। मंगल ग्रह के गोचर काल में धनु राशि वाले जातकों को वाहन चलाते समय सावधानी बरतनी होगी। आपके साथ किसी तरह की अप्रिय घटना भी हो सकती है। शादीशुदा जिंदगी में भी विवाद की संभावना है। स्वास्थ्य का खास ख्याल रखें। इस दौरान आपको आर्थिक चुनौतियों का भी सामना करना पड़ सकता है।